हलो दोस्तों जोती उन्डिया रसोई में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि चनन दाल के दई वड़े कैसे बनाते हैं घर पर ही चनन दाल को मैंने रात पर भींगों के रख लिए थे और दाल को हमने दरदरा पीस लेंगे ना जादे महिन पीसेंगे ना जादे मोटा पीसेंगे देखे इस परकार हम पीस लेंगे दाल में मिलाने के लिए मैंने एक चुटकी खाने वाला सोडा लिए और इसमें एक चमच हम नमक मिला लेंगे और इसको अच्छी तरह हम मिलाके सैड में रख लेंगे दही बड़े बनाने के लिए मैंने दो किलो दही लिए हैं वो घर पर ही जमा लिए हैं अब इसमें दो चमच नमक मिला लेंगे और दो चमच लाल मिच पाउडर मिला लेंगे और उसको अच्छी तरह हम फेट लेंगे दही को मैं हमने अच्छी तरह फेट लिए और इसमें हम पानी मिला लेंगे दही को ज्यादा पतला भी नहीं करेंगे हम एक वर्तर लेंगे और उसमें एक लिटर पानी ले लेंगे और उसमें आधा चमच हींग मिला लेंगे हम कड़ाय में सरसो का तेल डाल देए और उसको अच्छी तरह हम गरम कर लेंगे अब तेल हमारा गरम हो चुका अब एक केक करके इसमें हम पकोड़े डाल देंगे। हाथों की सायता से हम चिप्टा करके ही डालेंगे और एक केक करके इसमें जितना तेल में आ सके उतना पकोड़ी हम डाल देंगे। और पकोड़ी को उलेट पुलेट के हम गोल्डन ब्राउन होने तक छान लेगे इस तरह से दवी बड़े की पकोड़ी बनाएंगे तो वह ही थी सफ्ट बनेगा पकोड़ी हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब उसको हम निकाल लेगे और अच्छी तरह तेल जढ़कर हे निकालेगे साइड में करकर तेल हम निकाल लेगे अब हींग वाला पानी में हम पकोड़ी को डाल देगे और उसको थोड़ी दिर हम सुक करने देगे अब पकोड़ी हमारा अच्छे से सफ्ट हो चुका अब उसको हाथों के सहायता से हम चाप कर पानी निकाल लेगे और दही में डाल देंगे अब हम इसी परकार हम सारे पकोड़ी को च्छान लेगे और पानी में डीप करके ही दही में डालेंगे अब हमारे सारे दही बड़े बन गए हैं और उसको 2-3 घंटे के लिए दही में छोड़ देंगे देखे कितना सौट बना है दही बड़ा दही बड़ा के मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर खड़ा जिर लिये और उसको गुलाके दरदरा पीस लेंगे अब दही बड़े को हम एक प्लेट में निकालके दिखाएंगे दोस्तों हमने दो दही बड़े लिये हैं और उसमें थोड़ी से काला नमक मिलाएंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पौडर मिलाएंगे, थोड़ा सा फीसा हुआ जीरा मिलाएंगे, और थोड़ा सा धनिया पौडर मिलाएंगे अब हमारा दही वड़े बनकर तयार हो चुका है खाने के लिए अब हम आपको काट कर देखाएंगे दोस्तों कितना सव्ट बना देखिए अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सस्क्राइब कीजिए और दोस्तों और फैमली में ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा कीजिए अगर आपको कोई वीडियोट हो तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर लेकर भेजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग